Hello everyone, welcome to my channel Norcet Aiims. जी हाँ दोस्तों, अपना टारगेट क्या चल रहा है? राजस्थान CHO। और राजस्थान CHO के लिए आप क्या कर रहे हो? मेहनत कर रहे हो। और मैं क्या कर रहा हूँ? आपके लिए भी मेहनत कर रहा हूँ। तो इसलिए आप अपना हंड्रेड परसेंट लगा दो। क्या करने के लिए? राजस्थान CHO को एग्ज़ाम प्रिपरेशन के लिए। जी हाँ दोस्तों, और याद रखना राजस्थान CHO को एग्ज़ाम डेट ग्यारह तारीख की है। कंफ्यूज मत होना, डिफेंस मैकेनिज्म मत आने देना माइंड में, ठीक है। अपना गोल तो आप ग्यारह तारीख को ही निर्धारित कर लो कि मुझे CHO रूपी युद्ध से लड़ना है। कितनी तारीख को? सर ग्यारह तारीख को। और अगर एग्ज़ाम डेट बढ़ेगी तो अपने लिए खुशी की बात है, नहीं तो अपने को क्या करना है, ग्यारह तारीख को फतेह हासिल करनी है। कहाँ पे? CHO रूपी युद्ध के साथ, ठीक है। तो CHO रूपी युद्ध के साथ यानी एग्ज़ाम के से अपने को लड़ना है, अपने को जीत हासिल करनी है। इसलिए बने रहो हमारे चैनल के साथ। अगर तक हमारे पहले वाले वीडियो नहीं देखे तो एक बार ज़रूर देखना। शॉर्ट एंड स्वीट बहुत ज़्यादा smart study करवाई गई है, ठीक है। और आज का टॉपिक बहुत वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। किसका? स्किल का टॉपिक है। किसका? स्किल का टॉपिक है, वो भी लेबोरेटरी में। जी हाँ, आज ये जब CHO आप कार्य करोगे तो लेबोरेटरी का भी आपको क्या करना होगा, सुपरविजन करना होगा। तो आपको पता होना चाहिए कि लेबोरेटरी वाले भैया काम सही कर रहे हैं या नहीं कर रहे। इसलिए आपको लेबोरेटरी स्किल होना ज़रूरी है। और आज का टॉपिक है प्रोसीजर फॉर basic test. हाँ जी, प्रोसीजर फॉर basic test किसके लिए? स्किल का। और अगर हमारा पहले वाला स्किल वाला वीडियो नहीं देखा तो एक बार ज़रूर देख लेना वो, ठीक है। तो अपना पहला क्वेश्चन है आज का। अगर हमारे चैनल के नए हो तो वो भी एक बार बोल लेता हूँ, लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर देना ताकि जो भी नया वीडियो बनाऊँ उसको डायरेक्ट आपको क्या मिल जाए, नोटिफिकेशन मिल जाए। आज का पहला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर वन। पहला क्वेश्चन नंबर वन क्या है? To minimise the contamination of urine. हाँ जी, यूरिन को मिनिमाइज कैसे कर सकते हो आप कंटामिनेशन कंटामिनेशन से होने से? जब आप क्या लोगे सर, जब लेंगे हम यूरिन का सैंपल तो उसे यूरिन को कंटामिनेशन होने से आप कैसे बचाओगे? तो याद रखना, ask to the client genital area with the soap and water. Client से कहेंगे कि जब आप यूरिन का सैंपल लोगे किसका, कल्चर का, तो अपने जेनाइटल एरिया है उसको सोप एंड वाटर से वॉश कर ले ताकि इसमें क्या ना हो, बैक्टीरिया एंड वायरस ना हो। किसमें? यूरिन में जो एक्सटर्नल है, इंटरनल हो तो कोई दिक्कत नहीं, उसी को हमने को चेक करना है, एक्सटर्नल ना आ जाए, ठीक है सर। दूसरी बात करते हैं मिड स्ट्रीम यूरिन सैंपल। जी हाँ, अपने को यूरिन सैंपल लेना मिड स्ट्रीम का। अब कहोगे सर मिड स्ट्रीम क्या होता है, हम तो जानते नहीं, कोई दिक्कत नहीं, मैं हूँ ना आपके लिए बताऊंगा। मिड स्ट्रीम यानी कि पहले कहेंगे उसको थोड़ा सा यूरिन क्या करें, वॉइड करेंगे, फिर क्या करेंगे उसको बोलेंगे होल्ड करो, और यहाँ पर क्या लगाओगे, कंटेनर लगाओगे, और उसके बाद बोलोगे कि अब कर भैया यूरिन। तो ये हो गया मिड स्ट्रीम यूरिन, यानी पहला यूरिन डिस्कार्ड और बीच वाला लेना और लास्ट वाला डिस्कार्ड करना, उसे बोलते हैं मिड स्ट्रीम यूरिन। ये भी अपने करेंगे। और don't take urine sample during मेंसुरेशन, हाँ जी, अगर किसी भी फीमेल के मेंसुरेशन साइकिल आ रहा है तो उस दौरान अपने को यूरिन सैंपल नहीं लेना। अगर कल्चर करे, अगर आपसे पूछ ले इस दौरान कौन सा सैंपल लेंगे तो आपको याद रखना आपको करना होगा कैथेटराइजेशन या सुप्राप्यूबिक, सुप्राप्यूबिक कैथेटराइजेशन के द्वारा ही अपने ले सकते हैं मेंसुरेशन के दौरान। और इसका राइट आंसर की बात करूँ तो एल ऑफ द अबो होगा। जी हाँ सर, ये प्रोसीजर बेस है, किसका, स्किल का, लेबोरेटरी का, याद रखना छोटी छोटी बातों से होगा सिलेक्शन, ये मेरी गारंटी है। दूसरा क्वेश्चन लेके चलता हूँ। दूसरा क्वेश्चन क्या कह रहा है, दूसरा क्वेश्चन कह रहा है कि अपना ये चीख चीख के बोल रहा है कि when a collection a specimen, जब आप क्या कर रहे हो, स्पेसिमेन ले रहे हो, when should, when should you wash your hand. हाँ जी, जब डॉक्टर साहब आप CHO साहब जब आप स्पेसिमेन लोगे तो उससे पहले कितनी बार हैंड को वॉश करोगे, तो याद रखना बिफोर एंड आफ्टर। जी हाँ, ऐसा नहीं है CHO साहब कि आप सैंपल लेते समय हाथ ही हैंड ही वॉश ना करो, क्योंकि हो सकता है आप क्या हो जाए, कंटामिनेटेड हो जाए, और डॉक्टर कंटामिनेटेड हो जाएगा तो फिर ओपीडी कौन देखेगा। इसलिए आप हो अपने हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर के डॉक्टर, और डॉक्टर साहब को ध्यान रखना होगा कि हैंड वॉश करना होगा बिफोर एंड आफ्टर किसके, स्पेसिमेन के कलेक्शन के बाद। ये डॉक्टर साहब आपको याद रखनी है। नेक्स्ट लेके चलता हूँ क्वेश्चन नंबर थर्ड में कि routine specimen should be collection. हाँ जी, जब आपके पास रूटीन वाला पेशेंट आएगा तो आपको स्पेसिमेन कब लेना होगा, आप उसे ये थोड़ी बोलोगे नाइट में आना, सुबह आना, मॉर्निंग में आना या इवनिंग में आना। नहीं डॉक्टर साहब, जब रूटीन की स्पेसिमेन लोगे तो आपको एनी टाइम कभी भी ले सकते हो रूटीन वाला सैंपल। तो याद रखना, अगर आपसे पूछा जाए कि रूटीन रूटीन स्पेसिमेन सैंपल कब लिया जाता है तो आपको याद रखना कि डॉक्टर साहब मैं हूँ डॉक्टर साहब कहाँ का, हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर का, और मैं डॉक्टर साहब कहीं भी कभी भी कैसे भी ले सकता हूँ क्या सैंपल, ठीक है, ये बात याद रखना, ठीक है। लेके चलता हूँ क्वेश्चन नंबर फोर्थ पे, फोर्थ पे कि the ideal urine specimen collection for diagnose of UTI. हाँ जी, यूटीआई यानी यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन को डायग्नोज करने के लिए आप कौन सा यूरिन का सैंपल लोगे आइडियल, तो आपको याद रखना क्लीन केचप वाला स्पेसिमेन लोगे। कौन सा क्लीन केचप, यानी कि आपको क्लीन ही नीति अपनानी है स्पेसिमेन लेने से पहले, जो मैंने आपको पहले बताई थी, आपको हैंड वॉश करना है और रिप्रोडक्टिव एरिया को वॉश करना है, ठीक है। अब आपसे डॉक्टर साहब ये पूछ ले कि यूटीआई ये क्या होता है, तो आपको याद रखना यूटीआई की फुल फॉर्म है यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन, और ये मोस्ट कॉमन कॉज क्या होता है, तो आपको याद रखना यूटीआई का इन्फेक्शन मोस्ट कॉमन है ई कोलाई, कौन, ई कोलाई, ठीक है, ये मोस्ट कॉमन कॉज करता है कौन, यूटीआई, तो ये बात आपको याद रख लेनी है, ठीक है। लेके चलता हूँ नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, which of the following is another term of the urine analysis. हाँ जी डॉक्टर साहब ये स्किल का है, और स्किल का आपको याद रखना, आपको आता हो तो अच्छी बात है, ना आता हो तो तू पूरा वीडियो देखना, ये स्किल का है। आपसे पूछा जाएगा कि यूरिन एनालिसिस के लिए कौन सी अनदर टर्म है, तो आपको याद रखना अनदर टर्म है मिड स्ट्रीम यूरिन। जी हाँ, कौन सी है, मिड स्ट्रीम यूरिन है, ठीक है, क्योंकि आपको क्या लेना है, before and after, before, before और आफ्टर वाला यूरिन को वॉइडिंग करना है, और लास्ट वाला यूरिन क्या लेना आपको सैंपल लेना होगा, ये बात आपको याद रखनी है, ठीक है। लेके चलता हूँ नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन पर।
क्वेश्चन नेक्स्ट है कि haemo occult lab kit is test for. हाँ जी डॉक्टर साहब पूछा जाएगा कहाँ पे, राजस्थान CHO में कि आपको पूछा जाएगा ये टर्म की हीमो ऑक्यूलेट यानी haem occult lab kit test किसके लिए यूज की जाती है, तो आपको याद रखना जो ब्लड टेस्ट के लिए यूज की जाती है, ये आपको याद रखना होगा, ठीक है। अब आपसे एक, एक नेक्स्ट क्वेश्चन लेकर चलता हूँ कि ड्यूरिंग प्रेगनेंसी, जी हाँ डॉक्टर साहब ये क्वेश्चन बनेगा ही बनेगा कि during pregnancy test kit when doctor से प्रेगनेंसी रिजल्ट is positive, यानी जब आप कहोगे कि मैडम जी बहन जी हाँ जी बधाई हो, किस लिए कि आप हो प्रेग्नेंट माँ बनने वाली हो, तो आपको याद रखना अगर कितनी लाइनें होगी तब आप पॉजिटिव तो याद रखना वहाँ पर टू लाइनें अपीयर होगी, टू लाइनें पिंक पिंक दिखेगी, ठीक है। I hope ये आप सभी जानते होंगे, मुझे पता है क्योंकि आप हो पहले से क्या नर्सिंग ऑफिसर, ठीक है। तो टू लाइन अपीयर होगी किसके अंदर है, किट के अंदर, तो आपको ये कहना बधाई हो मैम जी, क्या बांटो मिठाई बांटो, आप क्या बनने वाली हो माँ और आप हो प्रेग्नेंट, ठीक है। लेके चलता हूँ नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन अपना है कि the normal colour of the urine, हाँ जी आपसे पूछा जाएगा कि यूरिन का नॉर्मल कलर क्या होता है, तो आपको याद रखना नॉर्मल कलर होता है यूरिन का येलो लाइट भी तो हल्का सा होता है, डीप एम्बर येलो कलर भी होता है, पेल डार्क येलो कलर। अगर स्पेसिफिक और ये क्वेश्चन ऑप्शन ना हो तो आपको ये भी दे देना pale to dark yellow colour, ये पेल कलर का यूरिन का कलर होता है। तो इसका राइट आंसर है एल ऑफ द अबो, यानी ये सभी आते हैं, परंतु अगर वहाँ से ये सभी ऑप्शन ना होना तो पेल डार्क येलो कलर आप कह सकते हो, ठीक है, ये राइट आंसर है, ठीक है। लेके चलता हूँ नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो नाइन्थ अपना क्वेश्चन है कि the normal pH of the urine in the range, हाँ जी अगर रेंज के अंदर नॉर्मल यूरिन की पीएच पूछे तो आपको याद रखना 4.5 टू 7.5, ठीक है। अगर 7 पॉइंट ना हो तो 6.5 तक चलेगा। 7.5 क्या है, यूरिन की नॉर्मल पीएच है, ठीक है, एल्कलाइन होता है, एसिडिक नहीं होता, ठीक है। लेके चलता हूँ नेक्स्ट क्वेश्चन पे कि mister Jains need in sputum, ये कोई आपने किसी का नाम लिख दिया, आप यह कहते हैं ना कोई राहुल का ले रहे हो क्या, स्पुटम स्पेसिमेन ले रहा हूँ। When the most appropriate time get this sample, हाँ जी आपसे ये क्वेश्चन पूछा जाएगा कि अगर किसी भी पेशेंट का डॉक्टर साहब आप क्या ले रहे हो, स्पुटम का स्पेसिमेन में ले रहे हो, तो आपको कब लेना होगा। ऐसा नहीं है स्पुटम का स्पेसिमेन कभी ले ले ना, स्पुटम हिंदी में बता देता हूँ क्या, बलगम, हाँ जी खांसी खाते समय तो जो आता है ना उसको कहते हैं बलगम, और बलगम का सैंपल कब लिया जाता है तो आपको याद रखना first time in the morning before of the breakfast. जी हाँ आपको पेशेंट को कहना होगा ये लो क्या वाइल लो और घर पे जाओ, जब आप घर से उठो पहली बार मॉर्निंग में कुछ नहीं करना, बुरश वगैरह कोई भी एंटीसेप्टिक बुरश नहीं करना, और उससे पहले आपको क्या करना होगा, आपको लेना होगा, सैंपल लेना होगा, ठीक है। अब लेके चलता हूँ नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन अपना है कि which of the following is correct procedure follow which the collection of the mid stream urine. हाँ जी, अगर मिड स्ट्रीम यूरिन ले रहे हो तो उसके अंदर कौन सा मेथड सही है, तो आपको याद रखना स्टार्ट वॉइडिंग जो मैंने पहले बताया, स्टॉप बीच में स्टॉप कर देनी और place the specimen in container और काउंट कंटिन्यू वॉइड, है नी। जो पेशेंट को बोलेंगे पेशाब को यूरिन को वॉइड करो, ठीक है, उसको बोलेंगे होल्ड करो, उसको होल्ड कर दिया। अब यहाँ पर लगाएंगे अपना कंटेनर और पेशेंट को बोलेंगे कि साहब क्या करो, अब आप करो वॉइड। तो यह हो गया बीच का, बीच का यानी मिड स्ट्रीम यूरिन लेना अपने को, ताकि पहले के जो भी बैक्टीरिया वायरस कहाँ पे यूरिथ्रा में वो क्या हो जाए, क्लीन हो जाए, ठीक है। ये बात याद रख लेनी है, ठीक है। लेके चलता हूँ नेक्स्ट क्वेश्चन पे कि the average urine specific gravity, हाँ जी यूरिन की ग्रेविटी कितनी होती है, स्किल का प्रोसीजर है, याद रखना, आपको याद रखना जी one point zero zero five to one point zero पच्चीस, याद रखना ये पूछा जाएगा राजस्थान CHO में, एम्स में तो पूछा ही जाता है, हो सकता है राजस्थान CHO में ही आ जाए, तो आपको याद रखना ये आएगा ही आएगा। लेके चलता हूँ नेक्स्ट क्वेश्चन की which of the following is the correct procedure, procedure to follow when the collection of the sputum. हाँ जी डॉक्टर साहब याद रखना, जब आप हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर पर कार्य करोगे, जब आप स्पुटम का स्पेसिमेन लोगो, लोगे तो इसके अंदर कौन सा आंसर सही है, तो याद रखना rinse the mouth with water. हाँ जी आपको केवल मुंह को पानी से ही धोना है, कोई भी एंटीसेप्टिक सॉल्यूशन नहीं धोना। और दूसरा बात क्या कह रहा है कि hold the specimen container without touching in the inside of the container and lid. जी हाँ याद रखना, आपको पेशेंट को कहना होगा जो मैं आपको क्या दूं, कंटेनर दूं या नहीं, ऐसे नहीं है कि आप उसके इनर के साइड से छुओ, टच नहीं करना, आपको केवल बाहर से ही पकड़ के रखना है, नहीं तो क्या हो सकता है फॉल्स रिजल्ट आने की संभावना रहती है। और नेक्स्ट उस पेशेंट को कहूँगा कि specimen should be contain lukewarm and mucoid sputum. हाँ जी आपको ऐसा कहोगे वहाँ पर ऐसा नहीं है कि आप सलाइवा ही डाल के लेकर दे दो कि लो डॉक्टर साहब मुझे तो यही आ रहा है, नहीं, कोशिश करनी है पहले दो तीन बार डीप ब्रीथिंग लो, फिर जोर से खांसो और उसके बाद कफिंग के बाद जो स्पुटम आएगा वो ही आपको क्या होगा लेना होगा, ताकि आप डायग्नोज कर सको स्पुटम में कोई अबनॉर्मेलिटी तो नहीं है। तो इसका राइट आंसर की बात करूँ तो इसका राइट आंसर है एल ऑफ द अबो, ठीक है। I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा, अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर देना। अभी तक मैंने 40 वीडियो बना चुका हूँ, मेरी प्ले लिस्ट पे जाके देख लेना, आपको smart study का वीडियो मिलेगा, ठीक है। और कोई भी क्वारी है तो मुझे व्हाट्सअप कर देना और मेरे नंबर मैं फ्रंट में दे दूंगा। और अगर पीडीएफ चाहिए तो भी आप मुझे व्हाट्सअप कर देना, जो मिनिमम कॉस्ट के द्वारा ही पीडीएफ मिलेगी। साथ में बात करता हूँ कि अगर कोई भी आपको क्वारी हो तो मुझे कमेंट कर देना, आपका जवाब दूंगा। I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर देना। जय हिंद, जय भारत।